नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विमल सिंह, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। आज तारीख है आपकी 21 जनवरी 2023 की। शिक्षा संबंधित क्या सभी अपडेट है, एक एक करके सभी की बात करते हैं। लास्ट में कुछ करंट अफेयर की बात करेंगे। सबसे पहले अपडेट की बात करते हैं तो न्यूज़ आपकी आज की नहीं कल की है, परंतु कल हमने डेली अपडेट नहीं देखी थी, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ आपकी है जिसको हम आज शामिल कर रहे हैं कि एसएससी का एमटीएस जो है उसके 11,409 पदों पर जो है वो आवेदन मांगे गए हैं, जिसमें अब विज्ञापन जारी हो चुका है। नॉन टेक्निकल के 10,880, हवलदार के पाँच सौ उनतीस पदों के लिए आवेदन स्टार्ट हो गए हैं। प्रयागराज से न्यूज़ है, एसएससी के अंतर्गत एमटीएस सबसे लोअर पोस्ट होती है, सबसे ऊपर एसएससी सीजीएल, उसके बाद आपका जो सेकंड नंबर पे आता है वो होता है सीएचएसएल, और सबसे नीचे जो आता है वो एमटीएस है, और उसी एमटीएस को लेकर के यहाँ पर बात की गई है। इसमें यह भी बताया गया है यदि आप आवेदन करना चाहते हैं तो अभ्यर्थियों को 23 और 24 फरवरी को आवेदन में संशोधन का मौका मिलेगा। आवेदन के अंत तेरह फरवरी की है और साथ ही साथ टोटल पोस्ट हमने ऊपर ऑलरेडी बता दिया। एज जो है हाई स्कूल उत्तीर्ण पास होना चाहिए आपको, और 18 से 27 एज के हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। 19 फरवरी तक ऑनलाइन फीस जमा होगी और आवेदन जो शुल्क है वो सौ रुपये इसमें होता है। और साथ ही साथ ओबीसी, एससी, एसटी और सभी के लिए, जनरल के लिए ये सब फीस यही रहेगी। और एज में रिलैक्सेशन भी दिया जाता है, वो भी यहाँ पर बताया गया है। एक चीज़ ये भी बताया गया है इसमें कि महिलाओं के लिए हवलदार जो पद है उनके लिए पुरुष और की लंबाई एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच और महिलाओं की लंबाई एक सौ बावन सेंटीमीटर होनी चाहिए। और पदों की संख्या इस बार बढ़ी है, इसको लेकर बताया गया है। तीन विभागों में चौदह पदों पर भर्ती होगी, वो भी यहाँ पर बताया गया है। तो जो भी आवेदन करना चाहते हैं कर सकते हैं। अगली update, most important update, PET की परीक्षा का रिजल्ट को लेकर के एक इससे पहले अपडेट आई थी 19-20 तारीख से पहले, जहां पर बताया गया था कि उस दिन रिजल्ट आ सकता है, पर आया नहीं था। अब एक नई तारीख आपको देखने को मिल रही है यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से कि 26 जनवरी तक जारी करेगा। और ये भी बताया गया है कि लगभग तैयार हो गया परिणाम, पुनः परीक्षण किया जा रहा है, इसलिए लेट हो गया परीक्षा परिणाम। 26 जनवरी तक परिणाम जारी होगा। करीब चौदह हजार से अधिक पदों की भर्तियां भी उसके बाद निकालेगा, वो भी बताया गया। कनिष्ठ सहायक के पाँच हजार पद हैं, कृषि प्राविधिक के साढ़े तीन हजार, गन्ना पर्यवेक्षक के नौ सौ इक्यावन पद हैं, ग्राम पंचायत अधिकारी के ढाई हजार और ग्राम विकास अधिकारी के इक्कीस सौ पद। तो जिन्होंने पेट दिया है वो एकदम तैयार रहें आगे आने वाली सभी भर्तियों के लिए। होम्योपैथिक कॉलेजों में शिक्षक के पैंतालीस फीसदी पद खाली पड़े। लखनऊ से न्यूज है, बिना प्रोफेसर के शुरू हो रही है प्रदेश के कॉलेजों में पढ़ाई, उसी को लेकर के यहाँ पर बताया गया है। अगली अपडेट, सिक्सटी नाइन थाउजेंड शिक्षक भर्ती में तीन हजार और दावेदार आपको देखने को मिल रहे हैं। प्रयागराज से जो है वो न्यूज है। परीक्षा में एक नंबर से जो वंचित अभ्यर्थी है उनका मामला है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश, इन अभ्यर्थियों की होगी नियुक्ति। और विवाद जो है सिक्सटी एट थाउजेंड की सूची का जो विवाद है वो अभी तक बरकरार है, उसी को लेकर यहाँ बताया गया। अगली अपडेट, परिषदीय शिक्षकों के आपसी तबादले को मिली हरी झंडी, लखनऊ से न्यूज है। इन श्रेणियों में तबादले होंगे, वो भी यहाँ पर श्रेणी सभी दे रखी है, प्रक्रिया क्या होगी वो भी यहाँ बताया गया है।
एसएससी की परीक्षा 15 भाषाओं में होगी, नई दिल्ली से न्यूज़ है। हिंदी अंग्रेजी के अलावा इन सभी भाषाओं में भी परीक्षा होगी, जिसमें उर्दू, तमिल, मलयालम, तेलुगु, कन्नड़ सभी भाषाओं को लेकर के, यहाँ तक कि पंजाबी भाषा में भी परीक्षा आप दे सकेंगे। विकास में तेजी से रोजगार के अवसर बने प्रधानमंत्री रोजगार मेला को लेकर के यहाँ पर बताया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर इकहत्तर हजार चार सौ छब्बीस युवाओं को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा, उसकी बात भी की गई है। RO/ARO परीक्षा का रिजल्ट आपको देखने को मिला और उसी में साढ़े तीन सौ लोगों का चयन हुआ है। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने घोषित किया परिणाम, योग्य अभ्यर्थी ना मिलने के कारण चार पद खाली भी रह गए, वो भी यहाँ पर बताया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर 63 बेटियों ने पाई कामयाबी, उसको लेकर बताया गया है। पीसीएस जे के एक पद पर दो सौ तिरसठ दावेदार हैं, उसको लेकर के भी बताया गया है। एमटीएस वाला हमने देख लिया था ऊपर ही कि इसमें अलग-अलग पदों पर आवेदन है। वेबसाइट पर 17 फरवरी तक आप आवेदन कर सकते हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा। अच्छा, जो भी परीक्षा के पैटर्न को लेकर के जानना चाहते हैं कि इसमें न्यूमेरिकल एबिलिटी, मैथमेटिकल एबिलिटी के 20 प्रश्न, रीजनिंग एबिलिटी और प्रॉब्लम सॉल्विंग के 20 प्रश्न, इसके अलावा वही सेशन 2 में जनरल अवेयरनेस के 25 प्रश्न और इंग्लिश के 25 प्रश्न, चार पोर्शन इस तरीके से आपको देखने को मिलते हैं। केंद्र सरकार 10 लाख युवाओं को नौकरी देगा, लखनऊ से न्यूज है जो कि हमने ऊपर बताया। नई शिक्षा नीति को पूरी तरीके से अमल लाने में अभी 10 साल लगेंगे। यहाँ पर यह भी बताया गया है उच्च शिक्षा में हो रहा है 3 लेयर, कस्तूरी रंगन जो है उनकी समिति पर आई थी ना, तो उसी के एक जवाब में उच्च शिक्षा में 3 लेयर की बात कही गई है, वही यहाँ पर बताया गया है। अब यहाँ से थोड़ा सा करंट अफेयर की बात करते हैं। न्यूजीलैंड के खिलाफ 35 साल में सातवीं श्रृंखला जीतने का मौका होगा। रायपुर के एक मैदान में दूसरा वनडे मुकाबला आज होगा। टीम इंडिया के बल्लेबाज पर बड़ा दारोमदार रहेगा। पहला मैच भारत जीत चुका था न्यूजीलैंड के खिलाफ, वनडे मैच की सीरीज है ये। अगली अपडेट आपकी है वो है अमर उजाला जॉब अलर्ट को लेकर के, जिसमें N I L E R D में आवेदन 20 पद है, डायरेक्टर के पद हैं और नीचे ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है। एस ए आई में आवेदन है, 11 पद है, यंग प्रोफेशनल के पद हैं, नीचे आपको ऑफिशियल वेबसाइट दी गई है। वेस्टर्न कोलफील्ड लिमिटेड 135 पद हैं, माइनिंग सिरदार और सर्वेयर के पदों पर मौके हैं, नीचे ऑफिशियल वेबसाइट और शुल्क दिया गया है। अब अगली अपडेट करंट अफेयर की है। क्रिकेटर हाशिम अमला ने क्रिकेट से सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया। दक्षिण अफ्रीका के अब तक के दूसरे सबसे अधिक टेस्ट रन स्कोरर रह चुके हैं और सभी प्रारूपों से संन्यास लिया है और तिहरा शतक इन्होंने अपनी टीम की तरफ से लगाने वाले एकमात्र दक्षिणी अफ्रीकी बल्लेबाज बन गए हैं। ये तो आपको पता है, बन नहीं गए मतलब थे ऑलरेडी। जयपुर में शुरू हुआ जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल का 16वां संस्करण और इसको राजस्थान में शुरू किया गया है। 14 अंतर्राष्ट्रीय भाषाओं में शुरू किया गया है। नीदरलैंड ने दर्ज की हॉकी वर्ल्ड कप इतिहास की अब तक की सबसे बड़ी जीत और इस जीत में चिली पर उन्होंने 14-0 से रिकॉर्ड तोड़ जीत हासिल की है। हॉकी का वर्ल्ड कप चल रहा है, सबको पता होना चाहिए। ब्रांड गार्जियनशिप इंडेक्स 2023 में भारतीयों में मुकेश अंबानी पहले नंबर पर आए हैं। एनवीडिया के सीईओ जुनसेन हुआंग और रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड के मुकेश अंबानी इंडेक्स में क्रमशः पहले और दूसरे नंबर पर है। माइक्रोसॉफ्ट के सत्य नडेला तीसरे नंबर पर हैं।
आरवी यहाँ पर 2022 में टॉप करने वालों को लेकर बताया गया और ऊपर जो है वो 2023 की बात की गई है। आरवी प्रसाद को दिया गया 2022 का सबसे विशिष्ट वैज्ञानिक का पुरस्कार, उसी को लेकर बताया गया। उड़ीसा के सीएम नवीन पटनायक ने किया अंतर्राष्ट्रीय शिल्प शिखर सम्मेलन का उद्घाटन। जाजपुर में एक, और ये इस वीडियो की लास्ट अपडेट भी है, जाजपुर में एक अंतर्राष्ट्रीय शिल्प शिखर सम्मेलन जो है उसका उद्घाटन जो है वो किया। तो ये सभी करंट अफेयर टेलीग्राम पर भी हम भेज देंगे, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। तो यही था हमारे इस ओवरऑल अपडेट में। इसी प्रकार डेली अपडेट पाते रहने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल अवश्य ऑन कर लीजिएगा। वीडियो पसंद आए लाइक कीजिएगा और लोग साथ शेयर कीजिएगा। मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।